गाइस, ये देखो आप। सो, इससे अच्छा रिजल्ट अगर आपको केराटिन मिल रहा है इतने कम प्राइस में, वो इतना। Hello guys, this is Yash, welcome back with another video guys. So guys, आज मैं अपने हेयर पे करने वाला हूँ केराटिन गाइस। सो केराटिन करने के लिए बेसिकली हम लोगों को कुछ चीज़ें चाहिए होंगी। तो पहले मैं आपको बताता हूँ केराटिन होता क्या है गाइस। सो बेसिकली जैसे आप लोग अपने मेरे बाल देख सकते हैं, अभी थोड़े से रफ हो गए हैं। सो, इसको ठीक करने के लिए हमको यूज़ करना होगा केराटिन का गाइस। सो केराटिन करने के लिए आप लोगों को बाहर से केमिकल भी ले सकते हैं, बट वो आपको मैं अलाउड नहीं करूँगा because उनसे आपके हेयर डैमेज हो सकते हैं। सो, मैं आप लोगों को सस्ता और घरेलू उपाय बताऊँगा गाइस। सो, आप लोग विद इन मतलब मैक्सिमम पाँच छः रुपये में आप लोग एक एग ले लेते हैं। आप लोगों को एक एग लेना है, ठीक है, क्योंकि इससे केराटिन होगा। और एक लेना आपको चंदन पाउडर, यह आसानी से दस बीस रुपये का मिल जाएगा मार्केट में आपको। सो, या तो आप ये ले सकते हैं या आप मुल्तानी मिट्टी ले सकते हैं, ठीक है। और ऑब्वियसली भाई घर में मिल्क तो होता ही होगा आप लोगों के, सभी के घर में होता है। सो, एक कटोरी में हमें मिल्क ले लेना है। सो प्रॉपर मैंने तैयार करके रख रखा है। सो, इसको मैं आपको बताऊंगा कैसे आप लोगों को अपने हेयर में अप्लाई करना है, ठीक है। सो वीडियो में एंड तक बने रहना गाइस, और एक एक स्टेप देखते रहना कैसे लगाना है। और इसका रिजल्ट इतना अच्छा आने वाला है गाइस कि आप लोगों को कभी केराटिन बाहर से करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसे घर पर ही अप्लाई करोगे गाइस। सो चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और बना लेते हैं अंडा इसमें डाल के फोड़ के, ठीक है। Then paste बनाते हैं पहले और फिर वीडियो में मिलते हैं guys. So guys, as you can see मेरा पेस्ट रेडी हो चुका है। इसमें मैंने ली है थोड़ी सी चंदन पाउडर, थोड़ा सा मिल्क लिया है, और इसमें आप लोगों को पूरा एग डालना है। आप लोग योग के समेत ही एग को इसमें डालना है, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा आपको मिक्सअप करके प्रॉपर आप लोगों को ब्रश से अप्लाई करना है, because बालों की जड़ों तक लगना चाहिए, ठीक है। सो इसको प्रॉपर अप्लाई करते हैं एंड इसका रिजल्ट देखेंगे गाइस। तो चलो पहले इसको अप्लाई करते हैं, और अगर पतला हो जाए तो कोई इशू नहीं है, ठीक है, आप लोग आसानी से इसको लगा सकते हो। और चंदन पाउडर मैं इसलिए बोल रहा था गाइस क्योंकि इसकी महक बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहेगी अगर चंदन पाउडर यूज़ करोगे तो आप, मुल्तानी मिट्टी के अकॉर्डिंग।
Guys as you can see proper मेरे बालों पे ये अप्लाई हो चुका है और थोड़ा सा अगर टपक भी रहा होगा यार तो थोड़ा गीला हो जाता है, तो इसमें कोई इशू नहीं है, पर आपके पूरे बाल में लगना चाहिए अच्छे से। सो अभी देख सकते हो कितना टपक रहा है मेरे, ठीक है। तो इसको हमें क्या करना है, अभी अभी हमें से आधा पौना घंटा लगेगा इसको सूखने में। इसको सूखने के बाद हम इसको ड्राई करेंगे, मतलब कि सूखने के बाद इसको धोएंगे, धोने के बाद हम इसको सुखा के और इसका रिजल्ट देखेंगे कैसा आया। सो वीडियो देखते रहना गाइस एंड तक और इसका रिजल्ट देखते हैं गाइस आधे घंटे बाद कैसा आता है। गाइस मैंने अभी प्रॉपर अपने हेयर को वॉश करके और सिंपली आप लोग देख सकते हो रिजल्ट इसका कितना प्यारा आया गाइस। ये देखो आप, ये देखो। सो गाइस देखो हेयर देखो मेरे कितने प्रॉपर अच्छे हो गए हैं इस टाइम पे अब। सो, इसका रिजल्ट इतना ज़्यादा अच्छा आया गाइस, आप देख सकते हो आप प्रॉपर केराटिन जिसे बोलते हैं वो मेरे हेयर में अच्छे से अप्लाई हो चुका है। आप लोगों ने पहले देखा होगा और अब देखा होगा तो आपके अकॉर्डिंग आप लोगों को खुद ही पता लग गया होगा कि कितना अच्छा इसका रिजल्ट आया गाइस। और अभी तक मैंने इस पर कुछ भी अप्लाई नहीं किया है, ठीक है। सो, अगर आप लोगों को ये सब चीज़ें आप लोग करते हैं घर पे और इतना अच्छा आपको रिजल्ट मिल रहा है गाइस, तो मैं ये बोलूँगा आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। आप लोगों को सिर्फ एक एग लेना है और आप लोगों को एक मुल्तानी मिट्टी लेनी है या चंदन का पाउडर लेना है और सिंपली दूध में डाल के उसको मैशअप करके लगा लेना है और आधे घंटे बाद हटाने के बाद आपको कुछ ऐसा रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा गाइस। सो बस मेरे आपको बताने का रीज़न ये था, मोटिव ये था कि आप लोगों को अगर घर पे केराटिन करना हो तो आप कैसे कर सकते हैं गाइस, और इससे अच्छा रिजल्ट आपको कहीं नहीं मिलेगा गाइस। ये देखो आप, सो इससे अच्छा रिजल्ट अगर आपको केराटिन मिल रहा है इतने कम प्राइस में और इतना अच्छा केराटिन आप लोगों के बाल में हो रहा है जिससे आपको कोई हेयर फॉल नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। सो, अगर आप लोग ये चीज़ ट्राई करना चाहते हैं आप घर पे ट्राई कर सकते हैं। मुझे तो बहुत अच्छा रिजल्ट लगा, आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बता देगा। और सेकंड चीज़ गाइस कि प्लीज़ यार मेरी वीडियो को यार प्लीज़ लाइक करो यार, प्लीज़ सब्सक्राइब करो चैनल को यार, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं आप लोगों के लिए ऐसी आगे चीज़ें लेकर आता रहूँ जिससे आप लोग अपने हेयर से रिलेटेड, अपने लुक से रिलेटेड किसी चीज़ को भी आपको कोई करने में परेशानी ना हो, क्योंकि तुम्हारा भाई बैठा है तुम्हारी हेल्प करने के लिए, ठीक है। सो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक मार देना और एक बार अपने इन बालों इन बालों के लिए इन बालों कह रहा हूँ इन बालों के लिए अपने भाई के एक लाइक ज़रूर मार देना यार। और अगर नए आए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना गाइज़। So thank you.